हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे किचन में। आज मैं आप लोगों से शेयर करने जा रही हूँ kheer की रेसिपी। और ये kheer हम बनाएँगे एकदम पतले दूध से, लेकिन ये kheer बनेगा एकदम गाढ़ा मलाईदार क्रीमी वाला kheer बन के ये तैयार होगा। लेकिन यहाँ पर हमने इसमें कोई भी Milk पाउडर का इस्तेमाल नहीं किया है, फिर भी हमारा kheer देखिए आप एकदम गाढ़ा बन के तैयार हुआ है। और सावन में एक ना एक बार तो हमें kheer ज़रूर खाना चाहिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
तो
सबसे पहले kheer बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है चावल, और चावल मैंने लिया है कच्चा वाला, आप देख सकते हैं। kheer बनाने के लिए हमें कच्चे चावल का इस्तेमाल करना होता है, क्योंकि कच्चा चावल जल्दी पक भी जाता है और खाने में बड़ी मज़ेदार लगती है। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें, जब भी आप kheer बनाएं कच्चे चावल का ही इस्तेमाल करें। आप छोटे दाने वाला जो चावल होता है ना, उससे भी ले सकते हैं। तो इस चावल को मैंने दो तीन बार धो के इसे हम फूलने के लिए छोड़ देंगे। तो चलिए अब हम kheer बनाने के लिए यहाँ पर मैंने कढ़ाई ले लिया है और कढ़ाई में हम डालेंगे पहले थोड़ा सा पानी, ताकि जब भी हम इसमें दूध डालें ना, कढ़ाई के तले पे चिपके ना। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक लीटर दूध। आप देख सकते हैं दूध एकदम पतली है, बिल्कुल भी गाढ़ी दूध नहीं है। और फ्लेम को हाई करके हम फटाफट से दूध में उबाल आने देंगे। और जैसे दूध में अच्छा से उबाल आ जाएगा, फिर हम क्या करेंगे, फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और इस दूध को अच्छे से पकने देंगे। और दूध को गर्म करते वक्त जो किनारे किनारे पे मलाई जमती जाती है ना, उसे हम ऐसे स्क्रैच करते हुए वापस से दूध में इकट्ठा करते जाएँगे। और ये देखिए दूध में अच्छा खासा उबाल आ गया है, तो हम इसे लो टू मीडियम फ्लेम में 10 मिनट तक ऐसे ही पकने के लिए छोड़ देंगे। तो अब हम क्या करेंगे, एक मिक्सर जार लेंगे और उसमें हम डालेंगे काजू और बादाम को। तो काजू और बादाम को मैंने फूलने के लिए रखा था और बादाम का जो भी छिलके थे ना, उसे मैंने निकाल लिया है। तो इसे हम डालेंगे मिक्सर जार में और थोड़े से दूध के साथ हम इसे अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा दूध डाला है और इसका हम एकदम बारीक पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए, तो ये हमारा पेस्ट बनके तैयार हो गया है। तो अब हम चलते हैं दूध को देखने के लिए। और दूध भी ना उबलते हुए काफ़ी टाइम हो गया है, यानी कि 10 मिनट लगभग हो गया है। तो आप देख सकते हैं दूध पहले से थोड़ा गाढ़ा हो गया है। तो अब हम इसमें डाल देंगे चावल। तो चावल मैंने लिया था एक लीटर दूध के लिए 100 ग्राम। और इस चावल को हमें दूध में कैसे डालना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। और kheer बनाते वक्त छोटे-छोटे टिप्स अगर हम फॉलो करेंगे, हमारा kheer जो है ना एकदम बढ़िया बनेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं चावल किस तरीके से डाल रही हूँ, इसी तरीके से भी आपको डालना है। ऐसे डालने से चावल में बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं पड़ती है। अक्सर हमारे चावल पे हम डायरेक्ट चावल डाल देते हैं तो गुठलियाँ पड़ जाती है ना, तो इस तरीके से डालने से बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी। तो इस चावल को मैंने लो फ्लेम में पकने के लिए रखा था 10 मिनट के लिए, और ज़्यादा बिल्कुल भी वक्त नहीं लगेगा क्योंकि हमने कच्चे चावल का इस्तेमाल किया है और चावल को हमने थोड़ी देर फुलाया भी है। तो 10 मिनट में ही आपका चावल जो है ना 90% कुक हो जाएगा।
अब हम इसमें डाल देंगे चीनी। तो चीनी आपको उतना ही डालना है जितना आपने चावल लिया है, या फिर आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन इतना चीनी से ना परफेक्ट मीठा होता है। अगर आपको ज़्यादा मीठा खाना पसंद है तो आप ज़्यादा डाल दें, कम खाना पसंद है तो कम कर लीजिए। साथ में हम इसमें डाल देंगे काजू और बादाम को हमने पीस के रखा था ना, उसे भी इसी वक्त डाल दें। और उसके बाद हम इसमें थोड़े से डाल देंगे इलायची के दाने और इसे डालने के बाद मिक्स करेंगे और इसे हम लो फ्लेम में पकने देंगे पाँच से छः मिनट तक। और पाँच मिनट बाद आप देखेंगे ये जो kheer है ना एकदम गाढ़ी हो जाएगी, ये देखिए। और यहाँ पर मैंने ना कुछ इलायची और ऐड कर दिए थे क्योंकि जो भी हमने दाने इस्तेमाल किए थे ना इसमें उससे बिल्कुल भी फ्लेवर नहीं आ रही थी। तो kheer हमारा बन के बिल्कुल तैयार है। और आपको इतने ही जब गाढ़ा हो जाएगा ना kheer तो उतने वक्त आपको फ्लेम को ऑफ कर देना है, क्योंकि जब kheer ठंडी होती है ना और ज़्यादा गाढ़ी हो जाती है। अगर स्टार्ट में ही हम ज़्यादा kheer को गाढ़ी रख लेंगे बाद में तो एकदम चावल की तरह बन जाएगा, एकदम गाढ़ा बन जाएगा, यानी कि वो लगेगा ही नहीं कि kheer है। और kheer जब थोड़ी रसीली होती है ना जब भी खाने का मज़ा आता है। तो आप देख सकते हैं ये हमारा kheer बनके बिल्कुल परफेक्ट हुआ है। और ऐसे ही kheer तो सबको पसंद आती है। तो यहाँ पर मैंने बादाम और थोड़ी सी गुलाब के पत्ते से इस kheer को सजा दिया है ताकि देखने में थोड़ा अच्छे लगे। और अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक, share और मेरे चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। Bye bye, take care.